हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit है। CUET PG 2022 में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं आज मैं आपके सामने वो डिस्कस करने वाला हूं। और Complex Analysis पे जो क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को Complex Analysis में लगता है कि सर इस पे बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें जो ट्रिक्स होती है वो कैसे हम यूज करते हैं। वैसे मैंने अपने यूट्यूब पे काफी सारे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं Complex Analysis के लिए, तो आपके बेसिक्स क्लियर करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। पर जो ट्रिक्स यूज करनी होती है उसके लिए ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्यूशन करा रहा हूं, ये सीरीज आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है अगर आप CUET 2023 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। सुन देखिए, क्वेश्चन फर्स्ट दे रखा है कि let T R2 to R2 be the linear transformation such that T10 is equal to 00 is equal to T01, then T12 is equal to 00। मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट दे रखा ए। बी स्टेटमेंट दे रखा कि number of group homomorphism from Z10 to Z7 is 1, the number of one dimensional subspace of R2 over R is 2, and the let D Z belongs to C, uh, mod Z is less than 1 and F C to D be a analytic, and हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू इसके बराबर दे रखी है, इसकी वैल्यू इसके बराबर दे रखी है। तो हमारे पास यहाँ पे और एक और लास्ट में दे रखा कि every close convex set is a feasible region of LPP। तो हमारे पास यहाँ पे टोटल पांच स्टेटमेंट दे रखे हैं। आपसे ये पूछा जा रहा कि इन पांचों स्टेटमेंट से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। देखो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स का भी स्टेटमेंट है, एलपीपी का भी है, then linear algebra का भी है, ग्रुप थ्योरी का भी है, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्लियर है? तो सुन, सबसे पहले एक एक करके स्टेटमेंट में देखते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट ये बोल रहा जा रहा कि हमारे पास वन जीरो की वैल्यू जीरो जीरो है एंड जीरो वन की वैल्यू भी जीरो जीरो है। तो सुन, यहाँ पे जब आप देखेंगे तो अल्टीमेटली इन दो पॉइंट पर अगर इसकी वैल्यू जीरो आ रही है, दोनों स्टैंडर्ड बेसिस है और दोनों ही हमारे पास जीरो जीरो दे रहे हैं, इसका मतलब कोई भी वैल्यू होगी उस पर भी इसकी वैल्यू हमारे पास जीरो जीरो ही आएगी। तो यार ये हमारे पास ट्रू स्टेटमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट बात कर रहा है कि number of homomorphism from Z10 to Z7। तो सुनो, हमारे पास यहाँ पे कंसेप्ट होता है कि अगर Z10 से Z7 जा रहा है तो हमारे पास जो नंबर ऑफ होमोमॉर्फिज्म होता है वो GCD of ten comma seven that is equal to one। तो यार हमारे पास यहाँ पे वन बोल रहा है, yes this is true. The number of one dimensional subspace over R2 over R is two। तो सुन, R2 over R का जो डायमेंशन है वो तो टू होगा, पर सुन इसके जो सब स्पेस है वन डायमेंशनल, यार वो तो बहुत सारे हो सकते हैं भाई, दो नहीं, infinite number of subspace हो सकते हैं। तो यार यहाँ पे बोला जा रहा है कि the number of one dimensional subspace of R2 over R is two, तो भैया गलत है ये, है ना, तो ये फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा। सो नेक्स्ट बात करेंगे डी स्टेटमेंट में कि D Z belongs to C where mod Z is less than equal to one, ये हमारे पास डोमेन दे रखा है और F C to D be the analytic, और हमारे पास यहाँ पे दो स्टेटमेंट दे रखे हैं। तो सुन, यहाँ पे जो कंसेप्ट होता है ये आइडेंटिटी थ्योरम का होता है। अगर मैं n tends to infinite रखूं तो ये जो है इसका जो लिमिट पॉइंट है अगर वो डोमेन में आ रहा है तो इसकी जो वैल्यू होती है वो हमारे पास आइडेंटिकली इसके बराबर होती है ना, जो भी जिसके बराबर दे रखी है वन माइनस आयोटा के बराबर दे रखी है, तो ये दे रखा है ना।
तो सुन यहाँ पे हमारे पास क्या है, n tends to infinity पे 1 हमारे पास इसके अंदर जा रहा है, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यू होगी वो 1 माइनस आयोटा के बराबर होगी। अगर हम इसकी बात करें तो n tends to infinity पे स्टूडेंट ये भी 1 आ रहा है और ये भी इसके डोमेन में जा रहा है, तो यार इसकी वैल्यू भी हमारे पास आइडेंटिकली 1 माइनस आयोटा के बराबर होनी चाहिए, 1 प्लस आयोटा के बराबर नहीं होनी चाहिए, राइट। तो यार यहाँ पे ये 1 प्लस आयोटा दे रखा है, that's why this option is false. Clear है। एक और चीज है, अगर बाई चांस यहाँ पे होता है 2 माइनस आयोटा बाई एन और एन टेंड्स टू इन्फिनाइट रखते हैं तो 2 जो है वो डोमेन में नहीं जा रहा है, तो उस वाले केस में इसकी वैल्यू 1 प्लस आयोटा हो सकती है, क्लियर है, बट ऐसा नहीं हो रहा है, so that's why this is false. सुन बात करते हैं ई स्टेटमेंट पे कि every close convex set is feasible region of LPP. भैया जरूरी नहीं है। हाँ, every feasible region is convex set, yes it is correct, but soon her close convex set जो होता है वो फिजिबल रीजन हो एलपीपी का, ऐसा जरूरी नहीं है। कुछ ऐसे भी रीजन होते हैं जो कि क्लोज होते हैं और कन्वेक्स होते हैं, बट वो फिजिबल रीजन नहीं होते हैं, so that's why this statement is false. तो सुन यहाँ पे हमारे पास ए और बी स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू होगा, रिमेनिंग हमारे पास यहाँ पे इनकरेक्ट होंगे। सुन बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन और स्टूडेंट इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं रेसिड्यूज थ्योरम से आप कर सकते हैं, कोची इंटीग्रल से कर सकते हैं। सुनिए हमारे पास बोला जा रहा है कि mod z is equal to 2 और यहाँ पे अगर इसका पोल देखें तो पोल हमारे पास आएगा z is equal to 0 जो कि इसके अंदर लाई कर रहा है, है ना। तो सुन इसकी जो वैल्यू होती है वो हमारे पास क्या आती है, 2 पाई आई इंटू are के बराबर होती है, जहां पर आर इसका क्या होता है, जीरो के रेस्पेक्ट में रेसिड्यू होता है। अगर मैं इसके रेसिड्यू की बात करूं तो क्या आएगा, limit z tends to 0, क्योंकि जीरो पे हम रेसिड्यू निकाल रहे हैं, ये आएगा z minus zero cos e की पावर टू जेड अपॉन जेड हो जाएगा। ये से ये कैंसिल, जहां पर भी z वहां जीरो रखेंगे तो सुन e की पावर जीरो वन होती है, तो सुन यहाँ पे आएगा ये कॉस वन, ये कॉस वन की वैल्यू उठा के रखेंगे तो two pi i cos one हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी। अगर आप चाहें तो कॉस वन की वैल्यू को आप लिख सकते हैं, तो कॉस वन हमारे पास क्या आएगा, टू पाई आई। इसमें हम जानते हैं कि कॉस थीटा जो होता है वो होता है ई की power iota theta plus e की power minus iota theta upon two. इसमें यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू इसके बराबर होती है, तो जहां पर भी थीटा है वहां पे वन रख दीजिए, तो सुन ये आएगा हमारे पास ई की पावर आयोटा प्लस ई की power minus iota upon two हो जाएगा। सुन टू से टू कैंसिल कर देंगे यहाँ पे, तो ये आएगा पाई आई ई की पावर आयोटा प्लस ई की पावर माइनस आयोटा। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, आंसर आएगा, तो सी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, z minus sine z upon z square has essential singularity at z is equal to 0, removable singularity at z is equal to 0, non-isolated essential singularity at z is equal to 0 या simple pole at z is equal to 1। तो सुन यहाँ पे जो पोल आएगा वो तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन, जीरो आएगा, है ना। तो जीरो पे ही बात करेंगे, ये तो कुछ हो नहीं सकता। अब बात करते हैं सुन कि यहाँ पे जो हमारे पास सिंगुलरिटी है वो किस टाइप की है। एक होता है हमारे पास असेंशियल सिंगुलरिटी और एक होती है नॉन आइसोलेटेड असेंशियल सिंगुलरिटी। इस सुन जो असेंशियल सिंगुलरिटी होती है वो हमारे पास क्या होता है, लिमिट पॉइंट ऑफ जीरोस होता है, और नॉन आइसोलेटेड जो होता है वो लिमिट पॉइंट ऑफ पोल होता है। और नॉर्मली ई की power one by z, sine one by z, cos one by z, इस टाइप के जो कंसेप्ट होते हैं उस पर बात की जाती है। पर यहां दोनों ही में पर यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पे हमें ऐसा कुछ मिल नहीं रहा है, तो यार ये दोनों हमारे पास इनकरेक्ट हो जाएगा। आपके मन में सवाल उठेगा sir removable singularity z is equal to zero पे है कि नहीं है बताओ। तो सर हम क्या करेंगे, z tends to zero रख के देखेंगे, अगर इसकी वैल्यू फाइनाइट आ जाती है, है ना, z tends to zero पे, तो यार ये रिमूवेबल सिंगुलरिटी देगा। तो हम क्या करेंगे सुन यहाँ पे लिमिट z tends to zero रखते हैं और ये रखेंगे z minus sine z upon z square. भैया जीरो बाई जीरो हो रहा है, हम लगाएंगे D L hospital. So limit z tends to zero ये आएगा वन माइनस, यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी cos z upon two z। भैया फिर हमारे पास जीरो बाई जीरो हो रहा है, फिर हम वापस डी एल हॉस्पिटल लगाएंगे तो limit z tends to zero, इसमें ये हो जाएगा कॉस का हो जाएगा माइनस का साइन z, तो इसमें माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और नीचे हमारे पास टू होगा और जीरो रखेंगे तो भैया यहां से इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, मतलब इसकी वैल्यू फाइनाइट आ रही है, मतलब यहाँ पे हमारे पास जो सिंगुलरिटी होगी वो क्या होगी, रिमूवेबल सिंगुलरिटी होगी, है ना। तो बड़ा अच्छा कंसेप्ट है, इन सभी पे बहुत अच्छे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं। अगर आपको सिंगुलरिटी पे कोई डाउट है तो यार आप मेरे आई पे जाके वीडियोस देख सकते हैं। The radius of convergence of power series is, तो यार जब भी हमारे पास रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकालना होता है तो यहाँ पे हमारे पास फार्मूला होता है, वो फार्मूला आप अप्लाई करेंगे तो उससे हमारे पास आंसर आ जाएगा limit n tends to infinity, इसमें आएगा a n plus one upon a n, ये हम लगाते हैं तो इसमें देखेंगे limit n tends to infinity, भैया ये हमारे पास एन है, तो यार अगर हम बात करें एन प्लस वन है तो यार ये आएगा n plus one upon n plus two का होल स्क्वायर, है ना, ये ये ए एन प्लस वन है ना, अपॉन this A N, तो मैं इसको अपॉन करूंगा तो ये उल्टा हो जाएगा, है ना, तो यार ये आ जाएगा हमारे पास n plus one upon n का होल स्क्वायर आएगा, राइट। इसको मैंने क्या करा, एक्चुअली नीचे था उल्टा कर दिया, है ना, तो ये आ जाएगा, क्लियर है। अब हम क्या करेंगे इसको यहाँ पे एन एन स्क्वायर कॉमन निकाल दीजिए, तो limit n tends to infinity, इसको यहाँ से अंदर की तरफ हम एन कॉमन निकालेंगे, चलो अंदर ही ले लो ज़्यादा अच्छा रहेगा, one upon one by n, इसको यहाँ भी आप एन कॉमन निकालेंगे तो सुनिए आएगा one plus two by n का होल स्क्वायर, यहाँ भी मैं निकाल ही लेता हूँ, तो सुन यहाँ से एन कॉमन निकालेंगे तो one upon one by n, सुनिए तो एन हो ही रहा है, ये होल स्क्वायर आएगा, आप देखेंगे एन से एन कैंसिल, एन से एन कैंसिल, सुन एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट रखेंगे आप तो यार भैया यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो जीरो जीरो, तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, तो सुन one upon r is equal to one, तो यार आर की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, वन हो जाएगी, तो यार ये हमारे पास डी ऑप्शन क्या आ जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। सुन और भी क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो सुन यहाँ पे कॉम्बैट सीरीज की जो बुक है CSIR NET की और IIT JAM की ये अवेलेबल है, आप इसको अमेजोन से भी बाय कर सकते हैं, इसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। सो नेक्स्ट बात करते हैं सुन अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे क्या बोल रहा है कि the value of this where यहाँ पे हमारे पास जो c है वो दे रखा है z plus two is equal to one. तो पहले हम इसको सर्कल को खींच लेते हैं। तो सो नॉर्मली हमारे पास जो ये इक्वेशन होती है सर्कल को रिप्रेजेंट करती है, जहां पर c हमारे पास सेंटर होता है और r हमारे पास यहाँ पे रेडियस होता है। तो सुन जो सेंटर होगा वो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, माइनस टू, मतलब अगर इसको लिखे तो यार ये आएगा हमारे पास माइनस टू कोमा जीरो, और अगर इसकी रेडियस की बात करें तो वन। अगर मैं यहाँ पे इसको सर्कल को खींचूं तो यार ये आएगा minus two comma zero, that is minus two comma zero ये आएगा। और अगर हम इसका सर्कल का रेडियस यहाँ पे हमारे पास वन आ रहा है तो भैया ये जो सर्कल होगा ये हमारे पास ये आएगा, तो यार ये जाएगा माइनस वन कोमा जीरो, और सुन माइनस थ्री कोमा जीरो, ये हमारे पास यहाँ पे इसका रीजन रहेगा। अब हमें देखना है कि हमारे पास जो पॉइंट आ रहा है वो क्या इसके अंदर लाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, क्लियर है। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट, इसके डिनोमिनेटर को जीरो रखते हैं और इसके पोल्स निकालते हैं ना। तो सुन z square plus four z plus thirteen is equal to zero, तो यार z की वैल्यू आएगी माइनस का four plus minus b square that is sixteen minus का फोर ए सी, तो ये आएगा फिफ्टी टू डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा। तो z is equal to सुन यहाँ पे हम बात करें तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा माइनस का स्टूडेंट, यहाँ पे इसकी जो वैल्यू होगी, क्योंकि तेरह चार को बाहर निकालें तो चार माइनस थर्टीन, तो चार माइनस थर्टीन मतलब ये हो रहा है हमारे पास माइनस का नाइन, आई थिंक थर्टी सिक्स को फिफ्टी टू को सिक्सटीन से माइनस ही कर दो, तो इसको जब माइनस करेंगे तो माइनस का थर्टी सिक्स आएगा और माइनस का थर्टी सिक्स करेंगे तो सुनिए आएगा सिक्स आयोटा डिवाइडेड बाय टू, जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो माइनस का two plus minus three iota आ रहा है, राइट। जब हम minus two plus minus three iota करें तो सुन माइनस टू हमारे पास यहाँ पे आएगा दैट इज ये, और प्लस थ्री आयोटा, तो थ्री आयोटा करेंगे तो सुन ये हमारे पास जो पॉइंट आएगा ये आएगा माइनस टू कोमा थ्री, और अगर हम बात करें माइनस ये तो minus two comma minus three student ये आएगा, है ना। तो यार दोनों ही इसके आउटसाइड, क्योंकि इसकी जो रेडियस है भैया वो वन आ रही है ना, तो यार ये वन को मतलब माइनस वन कोमा वन और minus one comma minus one इसकी बाउंड्री पर लाई करेगा, उसके बाद तो सब बाहर जाएंगे, राइट। तो यार ये जो पॉइंट आ रहा है इसके पोल्स आ रहे हैं ये आउटसाइड लाई कर रहे हैं, और जब भी आउटसाइड लाई करते हैं इसके इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या होती है भैया, जीरो हो जाती है, राइट, है ना, क्योंकि फंक्शन एनालिटिक हो जाएगा इस गिवन रीजन में, क्लियर। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे कर सकते हैं। सुन बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और <laughs> लाइक इस टाइप के जो कंसेप्ट्स होते हैं कोची रेसिड्यूज और कोची इंटीग्रल पे बड़े क्वेश्चन बनते हैं। जैसे हमारे पास ये बोला जा रहा है कि भैया z is equal to one by two, भैया देखो वन बाई टू है, अभी मैंने आपके सामने बता दिया कि ये वन बाई टू रेडियस का सर्कल है, अगर इसका पोल निकालेंगे तो z is equal to three by four है और ये वन बाई टू रेडियस का सर्कल है, तो भैया थ्री बाई फोर तो बाहर लाई कर जाएगा, है ना, ठीक है। तो यार इसकी जो वैल्यू होगी वो हमारे पास क्या आएगी, जीरो आएगी, मतलब ए हमारे पास किस पे जा रहा है, फोर पे जा रहा है, मतलब ए फोर पे जा रहा है, भैया सीधा ऑप्शन आ गया, बाकी तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं है ना। फिर भी आपके मन में सवाल है गुरुजी करके दिखा दो। जैसे हमारे पास ये दे रखा है, अगर आपको देखना है कि z is equal to three है, तो अगर हम इस सर खींचे इसको, देखो आपको दे रखा है z plus iota is equal to four, है ना, तो इसका जो सेंटर आएगा वो आएगा माइनस का आयोटा, है ना। अगर इसको लिखे तो ये आएगा जीरो कोमा माइनस वन, अगर जीरो कोमा माइनस वन को आप देखें तो यार ये हमारे पास आता है जीरो कोमा माइनस वन, और बेटा रेडियस हमारे पास यहाँ पे कितनी आ रही है, फोर आ रही है, तो फोर आ रही है, तो यार ये हमारे पास इस टाइप का सर्कल बनेगा, और ये फोर आ रही है तो भैया ये कहां तक जाएगा, जीरो कोमा थ्री तक जाएगा ये, है ना। और यहाँ पे आएगा तो सुन ये जाएगा जीरो कोमा माइनस फोर तक जाएगा ना, क्योंकि थ्री रेडियस है ना, थ्री लेंथ आएगी, है ना। सो सुन यहाँ पे हमारे पास फोर रेडियस आ रही तो ये आएगा जीरो कोमा माइनस फाइव आ जाएगा। अब आपको देखना है कि जो ये पोल है z is equal to three ये कहाँ लाई कर रहा है, तो भैया ये लाई बिल्कुल इसकी बाउंड्री पे कर रहा है, चूंकि हमारे पास बराबर दे रखा है। अगर हमारे पास ये दे रखा होता कि z plus iota is less than four, तो उस वाले केस में ये आउटसाइड लाई कर जाता, पर इक्वल भी आ रहा है तो मतलब ये बाउंड्री पे, और बाउंड्री पे आएगा तो इसकी वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आएगी, और वो क्या आएगी भैया, वो आएगी हमारे पास टू पाई इंटू आर आ जाएगा। और जब इसका रेसिड्यू निकालेंगे, है ना, तो रेसिड्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, r is equal to limit Z tends to three, ये आएगा z minus three into f z, तो एफ जेड हमारे पास one upon z minus three आ रहा है, कैंसिल करेंगे तो ये वन आएगा और वन रखेंगे तो टू पाई आई इसका आंसर आएगा। तो स्टूडेंट बी सेकंड पे जा रहा है, देखो बी सेकंड पे जा रहा है। इसी टाइप से सी जो है इसको आप देखेंगे तो जेड स्क्वायर डी जेड इसकी वैल्यू आप निकालेंगे तो यार सी हमारे पास यहाँ पे ये वैल्यू दे देगा। इसी टाइप से अगर आप डी की बात करेंगे तो डी हमारे पास यहाँ पे क्या दे देगा, माइनस टू पाई आई दे देगा। क्लियर? इस तरह से इस क्वेश्चन को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपसे बोला जा रहा है कि ये हमारे पास फंक्शन दे रखे हैं, इनके पोल्स के बारे में बात करी जा रही है। तो अगर मैं इसको डिनोमिनेटर को जीरो रखूं तो यार z minus two into z minus three आएगा, तो भैया ये हमारे पास टू कोमा थ्री आएगा z की वैल्यू, और जब टू मतलब बराबर जीरो रखेंगे यहाँ पे तो z टू कोमा थ्री ये वैल्यू देगा, तो टू और थ्री इसके यहाँ पे क्या होंगे, सिंपल पोल होंगे। क्लियर है? सिंपल पोल मतलब एक ही बार आ रहा। तो यार जो ए है वो हमारे पास सेकंड पे जा रहा, तो ए सेकंड पे जा रहा, तो एक तो ये ऑप्शन हो सकता है, एक ये हो सकता है, एक ये हो सकता है, भैया ये इनकरेक्ट हो जाएगा। अब बात करें इसके बारे में तो यार z minus one power four इसको जीरो रखेंगे तो यार यहाँ पे हमारे पास z is equal to one one one, ये फोर ऑर्डर का पोल मिलेगा, है ना। तो यार आप देख रहे हो b हमारे पास थर्ड पे जा रहा है, तो यार b हमारे पास थर्ड पे जा रहा है, तो b हमारे पास थर्ड सिर्फ इसी में जा रहा है, तो यार ये हमारे पास ऑप्शन करेक्ट इनकरेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर भी आपकी इच्छा गुरु जी ये भी बता दो, तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, जीरो रखेंगे तो z is equal to three three three, तो ये थ्री ऑर्डर का पोल आएगा। तो सुन c हमारे पास फोर्थ पे जा रहा है, c हमारे पास फोर्थ जा रहा है। इसी टाइप से इसको देखेंगे तो टू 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 हमारे पास थ्री ऑर्डर का पोल मिल जाएगा, तो है ना। तो यार ये हमारे पास डी टू पे चला जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन रखा, the singularity of f z at z is equal to infinity is of pole of order three. तो यार जब भी ऐसा प्रश्न आता है, जब हमें इन्फिनिटी की बात करी जाए तो पूरे क्वेश्चन को जहां पर भी z है वहां पे वन बाय जेड और फिर हम z is equal to zero पे बात करेंगे ना। तो पहले क्या करिए सुन, जहां पर भी z है वहां पे वन बाय जेड रख दीजिए। तो वन बाय जेड रखेंगे तो ये आएगा z one by z power eight plus one by z power four and two, और ये आ जाएगा one minus z one by z minus one power three and ये आएगा three by z plus two power two हो जाएगा। क्लियर है? जब इसको सॉल्व करेंगे सुन z power eight का एलसीएम ले लीजिए तो ये आएगा हमारे पास two z power eight z power four plus one. सुनिए जो z power eight है इसको मैं नीचे ले आता हूँ, इसको इसका लेंगे यहाँ पे तो ये आएगा one minus z cube upon नीचे z cube आ जाएगा और इसको लेंगे तो सुन ये हमारे पास ये आएगा like three plus two z upon z square. सुन ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, ये हमारे पास स्क्वायर है। अब आप देखेंगे सुन क्यूब और जेड स्क्वायर से यहाँ पे कैंसिल होगा, तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी z power eight z power four plus one upon ये आएगा हमारे पास z, सुनिए z cube होगा वन माइनस जेड का whole cube and three plus two z is equal to, अब इसको बराबर जीरो पुट करना, जब इसको बराबर जीरो पुट करेंगे तो z is equal to zero zero हमारे पास तीन बार आएगा। तो सुन यहाँ पे Z is equal to zero के रेस्पेक्ट में हमारे पास तीन ऑर्डर का पोल मिलेगा, तो इनफाइनाइट पे भी हमारे पास तीन ऑर्डर का पोल मिलेगा। तो सुन, ये हमारे पास ट्रू स्टेटमेंट है, है ना। नेक्स्ट बोला जा रहा है कि the singularity of f z this at z is equal to one of a pole of order three, बिल्कुल सही है यार। जरा जब इसको आप जीरो पुट करेंगे तो z is equal to one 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 हमारे पास थ्री ऑर्डर का पोल मिल रहा है। तो यार ये भी हमारे पास ट्रू स्टेटमेंट है। तो यार आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो भैया दोनों ही स्टेटमेंट हमारे पास यहाँ पे क्या जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप क्वेश्चन को बहुत इजीली कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि f z is equal to z is analytic for all z belongs to C. Yes it is correct, है ना, क्योंकि ये फंक्शन हमारे पास एंटायर होता है। F z is equal to z bar is not analytic, बिल्कुल सही है, क्योंकि z एनालिटिक होता है तो उसका जो कॉन्जुगेट होता है वो एनालिटिक नहीं होता, ये सी आर इक्वेशन को सेटिस्फाई भी नहीं करता है। F z is equal to z z bar is differentiable at z is equal to zero but not analytic. इसमें हम जानते हैं कि जब भी हमारे पास इसकी बात करी जाए, मैं आपको इसका लिखूं यहाँ पे, तो यार ये आएगा हमारे पास x प्लस आयोटा y और z बार ये आता है x माइनस आयोटा y। अगर इसको आप देखें तो इसमें ये हमारे पास आएगी x square plus y square. अगर हम इसका सी आर इक्वेशन की बात करें तो x square plus y square और v हमारे पास जीरो हो जाएगा, है ना, क्योंकि इमेजिनरी पार्ट है नहीं। So del u by del x निकालेंगे तो टू एक्स आएगा, del u by del y निकालेंगे तो टू वाई आएगा, इसमें del v by del y निकालेंगे तो जीरो आएगा, and del v by del x निकालेंगे जीरो आएगा। सुन इन दोनों को बराबर करेंगे यहाँ पे तो बराबर आ रहा है, और सुन ये प्लस का और ये माइनस का आता है, याद है ना। तो ये बराबर कब होगा, तो यार जब हमारे पास x की वैल्यू जीरो और y की वैल्यू जीरो, x y जीरो मतलब z is equal to zero, मतलब z is equal to zero पे ही सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई होगी, मतलब z is equal to zero पे ये डिफरेंशिएबल होगा, मतलब एक सिंगल पॉइंट पे डिफरेंशिएबल हो रहा है, इसके नेबरहुड में नहीं हो रहा है, मतलब ये फंक्शन हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंशिएबल तो होगा बट एनालिटिक नहीं होगा। तो यार ये स्टेटमेंट हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट बोला जा रहा है कि f z is equal to sine z is unbounded function. इसमें जब भी हम Complex Analysis की बात करते हैं, कोई भी इंटायर फंक्शन होता है, चाहे वो जेड स्क्वायर ले लो, चाहे वो साइन जेड ले लो, चाहे वो कॉस जेड ले लो, चाहे वो ई की पावर जेड ले लो, सुन सब के सब अनबाउंडेड फंक्शन होते हैं। तो यार ये हमारे पास ट्रू है। F z is equal to cos z is bounded function, भैया ये हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि कॉम्प्लेक्स फंक्शन जो होते हैं वो सब के सब हमारे पास यहाँ पे जो इंटायर फंक्शन होते हैं वो सब के सब क्या होते हैं, अनबाउंडेड होते हैं। और ये हमारे पास थ्योरम भी होती है ना, ये थ्योरम का नाम क्या होता है, लेवली थ्योरम, है ना, कि every non constant entire function is unbounded. Clear है? तो उसके हिसाब से यहाँ पे हम कर सकते हैं। तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास एक्चुअली मैंने गलती से फॉल्स लिख दिया क्योंकि f z is equal to z bar is not analytic, तो ये सही बात बोल रहा है। मैंने ये बोला था कि ये एनालिटिक uh, मतलब आ, नहीं होता है, तो बिल्कुल सही बात है, एनालिटिक नहीं होता, मैंने बोला सही, पर यहाँ पे इसको एफ लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। A B C and D, सुनिए चारों ऑप्शन हमारे पास करेक्ट होंगे। सो डी हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो सुन आ, तो सुन ये सीरीज कैसी लगी, और ऐसे और भी जो CUET के जो अलग अलग टॉपिक्स हैं उन पे मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सॉल्यूशंस डाल रहा हूं, ताकि अगर आप एग्जाम दे रहे हैं अगर आपके कंसेप्ट में कहीं समस्या है तो यार आप यहां से अपने कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। एंड uh, इसमें अगर आप और भी CUET के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्यूशन देखना चाह रहे हैं तो यार यहां जाके देख सकते हैं। अगर आप IIT JAM के क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं और एमसीक्यू, एमएसक्यू और एनआईटी की सीरीज देखना चाह रहे हैं तो यार यहां जाके देख सकते हैं और यहां जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.